Jai Hind aspirants, I Ruby Thakur welcome you to SSBCrackExams channel and I am here with the new topic. और आज का जो टॉपिक है 29 अगस्त, आज हम मार्क करते हैं National Sports Day और आज ही के दिन हम याद करते हैं मेजर ध्यानचंद जी को। तो चलिए आज के पूरे वीडियो लेक्चर में जानेंगे हम National Sports Day के बारे में और कुछ विशेष चीजें मेजर ध्यानचंद जी के बारे में। तो भारत, अ, हर साल सेलिब्रेट करता है 29 अगस्त को, 29 अगस्त we mark it as the sports day, national sports day. आप लोगों ने अपने स्कूल्स में भी स्पोर्ट्स डे मनाया होगा। सो बेसिकली, अ, इसी दिन पे हम, अ, मार्क करते हैं। मैक्सिमम बहुत सारे, अ, ऑल ओवर इंडिया में इवेंट्स ऑर्गेनाइज किए जाते हैं, कुछ अवार्ड्स दिए जाते हैं and this is all to, uh, the contribution जो मेजर ध्यानचंद जी की रही है as an he was a hockey player and उन्होंने किस तरह से भारत को गोल्ड मेडल्स दिलाए उनके बारे में बात करेंगे हम। तो उसी के लिए एक रिस्पेक्ट, एक ट्रिब्यूट मार्क करने के लिए एस वी एक, अ, National Sports Day हम उन्हीं के जन्मदिन पर मनाते हैं। सो, सबसे पहले जो National Sports Day मनाया गया था that was in the year 2012 and उसी के बाद से हर साल हम इसे मनाते हैं। एंड आप सबने एक चीज जरूर पढ़ी होगी कि विजार्ड ऑफ हॉकी भी इन्हें कहा जाता था। आप लोगों ने बचपन में हिंदी में, पोएम या इंग्लिश में कभी ना कभी जरूर इनके बारे में पढ़ा होगा स्कूल टाइम पे। सो यस, ये जरूर मेंशन किया जाता है कि wizard of the hockey. Done. अब बात करें कि इसका सिग्निफिकेंस क्या है, तो आप ऐसा समझ सकते हैं कि एक दिन जिसमें पर्टिकुलरली हम अपनी अचीवमेंट्स के बारे में भी बात करते हैं, जैसे कुछ अवार्ड्स दिए जाते हैं, प्लस एक आप कह सकते हैं कि एक सोच देना या फिर लोगों को प्रेरित करना, प्रोत्साहित करना कि स्पोर्ट्स जो है हमारे लाइफ में कितना जरूरी है। Done how things change after you इनको, मतलब किसी भी तरह से अगर आप कॉर्पोरेट कर सके अपनी लाइफ में स्पोर्ट्स को, कोई भी गेम, डन। और एक यूथ के लिए, चाहे वो फिटनेस के लिए हो, हर एक चीज के लिए ये दिन मार्क किया जाता है। ऐसा नहीं है आपको रोज ही अपनी हर चीज पे ध्यान रखना चाहिए, बट एक दिन आप हो सकता है ना, जैसे नेशनल इवेंट्स हम ऑर्गेनाइज करते हैं, तो उस हर एक चीज की एक अलग इंपॉर्टेंस होती है। डन। तो बहुत सारे इवेंट्स ऑर्गेनाइज किए जाते हैं, आ, कुछ एथलीट्स के लिए, डन। ओवरऑल, अ, इंडिया में teams, individuals are honoured with जो भी उनकी अचीवमेंट्स रहती हैं स्पोर्ट्स के अंदर, तो पूरे साल में तो यस उन सब चीजों को, आ, एक किसी भी प्राइज से नवाजा जाता है। अलग-अलग कैटेगरीज हमें देखने रहते हैं। एंड जैसे कि मैंने आपको बताया, सबसे ज्यादा जरूरी तो है कि स्पोर्ट्स की इंपॉर्टेंस या फिर फिजिकल फिटनेस की इंपॉर्टेंट हमारी डेली लाइफ में, बिकॉज एज वी नो, चाहे आप लोग स्टडीज में बिजी हैं, चाहे आप किसी और चीज में बिजी हैं, तो लाइफ बहुत ज्यादा बिजी और फास्ट हो चुकी है। उन सब के बीच में हमारे पास टाइम ही नहीं बचता अपने लिए। सो यस, एक चीज याद कराना कि, आ, फिजिकल फिटनेस या स्पोर्ट्स हमारे लिए कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। So yes, these are all the things जो आप डिफरेंट डिफरेंट, uh, इवेंट्स के थ्रू यहाँ से ये मैसेज दिया जाता है। बात करें मेजर ध्यानचंद जी कौन थे, तो यस 29 अगस्त को इनका जन्म हुआ था। ग्रेटेस्ट हॉकी प्लेयर है, अ, हिस्ट्री के हमारे भारत के।
एंड 1905 का इनका बर्थ था एंड प्रयागराज उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ था। और इनके अगर करियर की बात करें तो 1926 से 1948 तक इन्होंने 185 मैचेस खेले हैं एंड जिसके अंदर 400 टोटल ये गोल्स बना चुके हैं। एंड जब इनकी परफॉर्मेंस थी, जब ये खेलते थे उस पर्टिकुलर टाइम पे हम गोल्डन पीरियड बोलते थे इंडियन हॉकी का। एंड उस टाइम पे इन्होंने तीन गोल्ड मेडल्स जिताए हैं इंडिया को, एक 1928 में, देन 1932 में एंड 1936 में। कहा जाता था, एक इनके पीछे कहानी है कि जब बॉल इनकी हॉकी पे आती थी उसके बाद इनसे बॉल लेना is next to impossible, done, कोई नहीं ले पाता था। एंड इसी चीज के लिए इनको हॉकी विजार्ड बोला जाता था, इन्हें मैजिशियन के नाम से जाना जाता था। और अगर अभी कभी सोचेंगे, बिकॉज ये तीन गोल्ड मेडल्स जो हम बात करें, we are talking about the Olympics, no doubt अभी जो हमारे पास ओलंपिक्स आए हैं, बिकॉज उसके बाद से जब से ये गए थे उसके बाद से हमें हॉकी में आ, कुछ भी इस तरह का जो है आ, एक मेडल्स आप कह लीजिए कुछ भी नहीं हमें देखने को मिला। But now once again yes our Indian hockey team is really doing good. अभी हमें लेटेस्ट मेडल भी मिला है उसके अंदर, डन। सो नो डाउट एक एरा जो कहीं खो चुका था वापस से हमारे पास आया है करंट के बाद। अब अगर आप इनका नाम पढ़ रहे हैं, we are seeing here as a Major Dhyanchand. तो देखिए इनका जो नाम पड़ा था, ये जो चांद इनके साथ जो ऐड हुआ था वो बेसिकली क्या था, ये दिन में अपनी जो रेजिमेंटल ड्यूटीज है उनको कंप्लीट करने के बाद रात को मून लाइट के अंदर ये अपनी हॉकी की प्रैक्टिस करते हैं। एंड उसी के बाद से जो है इनको ये टाइटल दिया गया था एज अ चांद, बिकॉज चांद आप सब जानते हैं मून है, सो उसके अंदर इस practice, so that is the level of his dedication. ना ये कभी अपने फर्ज से पीछे हटे बिकॉज he was a major, तो रेजिमेंटल ड्यूटीज को पूरे करते हुए और एक जो इनका पैशन था हॉकी के लिए उसको भी इन्होंने बखूबी निभाया। और ये चीज हम आपको भी बोलते हैं कि देखिए जो आपका एक फर्ज है, चाहे वो आपके पढ़ाई के प्रति है चाहे करियर के प्रति है, उसको जरूर निभाइए, लेकिन उस बीच में अपने पैशन को ना खोने दीजिए। बिकॉज वी नेवर नो कि पैशन जो है एक आपको पर्टिकुलर एक हैप्पीनेस और एक लाइफ को कंटिन्यू करने के लिए बहुत ही एक पॉजिटिव एनर्जी आपको देता है। डन। एंड इवन 2021 में एक जो खेल अवार्ड था दैट इज राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, उसका नाम चेंज करके इनके नाम पे रख दिया गया था मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड। 2023 में बैडमिंटन प्लेयर्स चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज रनिक रेड्डी, इनको ये ऑनर दिया गया था। इसी तरह और भी बहुत सारे ऐसे अवार्ड्स हैं जो आज के दिन दिए जाते हैं। So yes, we really mark and just salute this uh, very famous personality और एक वो पर्सनालिटी जिसने भारत का नाम इंटरनेशनल हॉकी उसमें जब ओलंपिक्स में उसमें बहुत एक अलग लेवल पे लेके गए थे। एंड ही वाज वन, ऐसा नहीं है कि सिर्फ भारत के अंदर, आपको और भी कंट्रीज के अंदर इनके स्टैचूज देखने को मिलेंगे। So he was a really a very we can say कि अप्रिशिएटिंग फिगर थी ये। So yes, on uh, his this day, that is the 29th August, we really remember him. So that's all for this particular lecture and I hope आपको काफी चीजें पता लगी होंगी इनके बारे में। सो, हर महीने हमारे बैचेस बैठते हैं SSB Interview, तो आप इन्हें ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही we are having the courses for NDA CDS AFCAT, you can enroll in this particular courses.
और जब भी आप एनरोल करें उस टाइम पर डिस्काउंट कोड जो कि वॉरियर टेन आप लगाना ना भूलें। जैसे आप इस कोड को यूज करेंगे you'll be getting the ten percent off on that particular course. So that's all for the day. Thank you so much for watching this video lecture. जय हिंद, जय भारत।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।